Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। सो आज की कहानी जो मुझे सुनानी, आप सुनेंगे अपनी शिप्रा मैम की जबानी मेरे बच्चों। और आज हम पढ़ने वाले हैं the embryonic development of what. Madam बच्चे का डेवलपमेंट तो आप पहले ही पढ़ा चुकी हूँ बेटा, पेड़ों के भी तो बच्चे होते हैं, उनका भी तो डेवलपमेंट पढ़ना है, नहीं तो सीड फ्लावर फ्रूट कैसे मिलेगा हमको। सो, आज हम पढ़ेंगे the embryonic development in the plant, ठीक है। Chapter नंबर कौन सा है? Second. This is the I think second last lecture of this chapter. उसके बाद हम लोग मेरे लल्ला क्या करेंगे, एमसीक्यूज। एमसीक्यू की आपके ऊपर मैं बहारे छोड़ूंगी, एमसीक्यू सॉल्व करना और फिर अपने एग्जाम में फोड़ के आना, चाहे स्कूल एग्जामिनेशन हो चाहे NEET का एग्जामिनेशन हो, हमारा टारगेट आपको अव्वल दर्जे में ही पहुंचाना है। So let's get started with embryonic development of the flowering plant. हम लोगों ने फर्टिलाइजेशन कंप्लीट कर लिया है, I hope कि वो आपको समझ में आ गया होगा। फर्टिलाइजेशन में हम कहां पर पहुंच चुके हैं, बहुत सारी चीजें तो बहुत सारे बच्चे भूल भी गए होंगे, पता है इतने मैंने आपको पता है, अगर आप कंपेयर करोगे तो नॉर्मली बहुत सारे लेक्चर आपके पास पड़े हुए हैं 12th क्लास के, पर मैंने बहुत कम लेक्चर्स इसके बनाए हैं ताकि आपको इधर उधर यहाँ यत्र तत्र सर्वत्र घूमना नहीं पड़े, आपको रोना नहीं पड़े कि हाय रब्बा ये लेक्चर कहाँ मिलेगा, इधर मिलेगा, उधर मिलेगा, किधर मिलेगा आपको। इसीलिए मैंने दो तीन टॉपिक एक ही टॉपिक में एक ही लेक्चर में बना के डाले हैं। और कम लेक्चर बनाने का फायदा यही होता है कि आपको सब कुछ एक ही जगह पर मिल जाता है और ये फायदे का सौदा है, है ना। तुम हमेशा सुपरमार्केट क्यों जाते हो, कि इसलिए जाते हैं क्योंकि वहां सारा सामान एक साथ मिल जाता है। अलग अलग मार्केट में जाने में, अलग अलग सामान लेने में हमारी एनर्जी खर्च होती है, हमारा पैसा खर्च होता है और बारूद मतलब पेट्रोल भी खर्च होता है। तो यहाँ पर हम सिर्फ एक, मैंने एक लेक्चर बनाया जिसमें बहुत सारे टॉपिक आपको एक्सप्लेन किए, and don't worry about it, ये सारा कुछ NEET का सिलेबस है और NEET में वही आएगा जो मैंने आपको पढ़ाया। तो देख लेना, आप NEET का पेपर कंपेयर करके देख सकते हो। नहीं लगता आपको लगता है कि NEET तक हम क्यों वेट करें मैम, आप कोई बुक उठा के देख लो। अगर आपको लगता है कि इससे नहीं पढ़ा रहे हैं तो प्लीज let me know, पर ऐसा होगा नहीं क्योंकि मैं सब कुछ जानती हूँ। So let's start with embryonic development. कहां तक हम लोग कहानी कर चुके हैं पहले वो मैं आपको वो बता दूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम ये है कि वो भूल चुके हैं, भूली बिसरी यादें हो गई हैं उनके लिए। ये कैमरा मैन ने देखो व्हाइट स्लाइड लगाई नहीं मेरी, चलो कोई बात नहीं। ओके, सो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। पर पहले हम लोग कहां तक पहुंच चुके हैं बेटा वो हमें समझना बहुत जरूरी है ना, और उसको समझने के लिए हमको बनाना पड़ेगा क्या मैडम, एज यूजुअल अपना काम शुरू कर दीजिए आप। आप आ, हमारा ये थोड़ा ज्यादा बड़ा बना दिया है, डायग्राम बनाना शुरू कर दीजिए। यही मेरा काम है बेटा, इसी के लिए मुझे अपॉइंट किया गया है मैग्नेट ब्रेन में। सो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले हम लोगों को क्या पढ़ना है वो देख लीजिए, हम कहाँ तक पहुंच चुके हैं ये जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। हम लोग बेटा ये आपका क्या होता है, एंडोस्पर्म होता है, ठीक है ना, एंडोस्पर्म बोल रही हूँ, embryo सैक होता है। ये देखो embryo सैक है हमारे पास। embryo सैक के बाहर क्या पड़ा हुआ है बच्चों, embryo सैक के बाहर हमारे पास न्यूसेलस टिश्यू पड़ा हुआ रहता है। न्यूसेलस को कौन से कलर से करूं, ब्लू कलर करती हूँ, हालांकि मुझे ब्लू इतना पसंद नहीं है पर ठीक है, अब क्या करें, कलर ऑप्शन नहीं है ज्यादा। चलो सो, ये देखो ये बीच वाला क्या है मेरे लल्ला, ये है embryo सैक, ठीक है, और embryo सैक के बाहर न्यूसेलस होता है। अब याद करिए वो दिन, लास्ट क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था कि जरूरी नहीं है कि सबके पास क्या हो, ये कौन सा टिश्यू है? न्यूसेलस है, ठीक है। एक बार मैं लेबल कर देती हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। सो, ये मैंने बनाया है बच्चों एंडोस्पर्म। ध्यान से समझो, ये मैं पढ़ा चुकी हूँ बेटा, ये मुझे वापस से पढ़ाने के लिए मजबूर मत करो। ये एंडोस्पर्म होता है और एंडोस्पर्म किस स्ट्रक्चर का होता है? ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर का होता है, ठीक है। अच्छा, एंडोस्पर्म नहीं यार मैडम, क्या हो गया आपको? Embryo sac, ठीक है। ये है आपका embryo सैक, ये है बच्चों मेरे पास embryo सैक, डन। और embryo सैक के बाहर डिप्लॉइड सेल्स से बना हुआ एक स्ट्रक्चर है जिसे आप कहते हैं न्यूसेलस। अब बहुत सारे प्लांट में न्यूसेलस होता है, बहुत सारे में नहीं होता। न्यूसेलस फर्टिलाइजेशन के बाद भी अगर परसिस्ट रहे, रहे तो उससे सीड को हम क्या कहेंगे बताओ बाद में? उस सीड को हम मैम कहते हैं पेरिस्पर्मिक सीड। पेरिस्पर्मिक सीड का एग्जाम्पल क्या बताया है मेरे बच्चों? मैंने बताया है काली मिर्च, और क्या बताया है आपको मैंने? बीट रूट, ठीक है। जो बीट रूट होता है और आपका काली मिर्च, ये दोनों एग्जाम्पल इसके हैं और NEET में ये पूछे जाते हैं। बेटा एनसीईआरटी में जो लिखा है वो एग्जाम्पल आपको ऐसे कंठस्थ होना चाहिए जैसे दाल में चावल, ब्रेड में बटर और तुम्हारे मुंह में रोटी और सब्जी। ये याद रखना आप, ऐसे ही याद होना चाहिए। एनसीईआरटी का अगर एक भी एग्जाम्पल आपको याद नहीं होगा तो एग्जाम में आप बेड़ा गर्क करके आओगे और फिर मुझे बोलोगे कि मैडम आपने बताया नहीं, ठीक है। सो ये है आपका embryo सैक। Embryo सैक के अंदर हम लोगों ने बेटा क्या क्या बना रखा है वो आपको देखना है। मैम embryo सैक में हम लोगों ने बना के रखा है एक डिप्लॉइड जाइगोट, ठीक है। हमने क्या बना के रखा है? एक डिप्लॉइड जाइगोट। अब ये कैसे बनेगा वो मैं आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि ऑलरेडी हम ये सब कुछ पढ़ चुके हैं, ठीक है। ये टाइम वेस्टेज है। ये हमारे पास एक डिप्लॉइड जाइगोट बना रखा है और अभी इस वाली कंडीशन में बेटा यहां पर भरा हुआ है क्या? यहां पर भरा हुआ है एंडोस्पर्म, ठीक है। ये एंडोस्पर्म कितने के, कौन से न्यूक्लियस वाले स्ट्रक्चर का बना होता है? कैसा न्यूक्लियस होता है इसका? Triploid nucleus. इसमें जो भी सेल्स भरी हुई हैं बच्चों वो कैसी हैं? वो है ट्रिप्लॉइड, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो ये हमारे पास बना हुआ है आपका एंडोस्पर्म, ये ऑरेंज कलर का है, इसमें ट्रिप्लॉइड सेल्स भरी हुई हैं थ्री एन थ्री एन वाली। कैसे बनाया था last class, double fertilization lecture लगाइए, ठीक है। और बेटा उसके बाद मैं इस जाइगोट को थोड़ा रब करती हूँ, समझ गए हो ना आप, क्योंकि मुझे अब इसमें बनाना है क्या, आपका बनाना है इंटेग्यूमेंट, जरूरी है बनाना क्योंकि बाद में चल के यही सीट कवर बनाएगा, ठीक है। चलो बना लेती हूँ सीट कवर में, ओके थोड़ा और उधर से बनाती हूँ। चलो ये देखो सीट कवर बना रही हूं मैं, है ना। Actually this is the seed cover, इसको हम इंटेग्यूमेंट कहते हैं, ओके, जो बाद में चलकर क्या बनाएगा, सीट कवर बनाएगा, आपको पता होना चाहिए। सो, ये बेटा एक ओव्यूल का डायग्राम है, ये आपको पता है ना? हाँ मैम हमको सब कुछ हमको पता है, ये आपने लास्ट क्लास में पढ़ा दिया था, ठीक है ना। अब हम लेबल कर सकते हैं, we are ready to label it. ये क्या है बच्चों, एक एक करके लेबल करते हैं, जिसके अंदर ये संरचना प्रेजेंट है, this is called as embryo सैक, ठीक है। ये क्या है आपका? embryo सैक है। ये क्या है मेरे बच्चों जो लाल लाल कलर का बनाया है मैंने? मैम आप पहले बना चुकी थी फिर मिटा दिया आपने, ये है जाइगोट, ठीक है। उसके बाद ये ऑरेंज ऑरेंज बेटा मैं क्या बना रही हूँ? मैम ये है एंडोस्पर्म। हाँ बेटा कितने समझदार हो गए हम लोग। एंडोस्पर्म कैसा स्ट्रक्चर है बच्चों? थ्री एन स्ट्रक्चर है। कहाँ पढ़ेंगे? डबल फर्टिलाइजेशन लास्ट लेक्चर, ठीक है। उसके बाद ये पूरे थ्री एन थ्री एन सेल भरी हुई है, ठीक है। अब मैं ये नहीं बता रही हूँ, बना नहीं रही हूँ, पूरे में थ्री एन थ्री एन भरी हुई है। अब ध्यान समझो, हो सकता है कि सीड में ये वाला structure which is called as nucellus present हो, और हो सकता है कि ना हो। न्यूसेलस टू एन सेल से बना हुआ है, यहाँ जो सेल प्रेजेंट है वो सारी टू एन है, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो अगर न्यूसेलस प्रेजेंट है then this seed is called as perispermic seed, nucellus present नहीं है तो मर जान दो से। ये जो है नॉर्मल सीड में न्यूसेलस नहीं होता, पर कुछ एक्सक्लूसिव सीड्स होते हैं जिनके एग्जाम्पल मैंने आपको बताए। ना बच्चों ये जो इंटेग्यूमेंट है ये बाद में चल के सीड कवर बनेगा, तो इंटेग्यूमेंट वर्सेस सीड कवर लिख देती हूँ, ठीक है, नहीं भूल नहीं जाना, साथ निभाना साथिया, ओके। सो इंटेग्यूमेंट स्लैश बच्चों इसको हम क्या लिख सकते हैं? सीड कवर। फ्यूचर में चल के यही सीड कवर बनेगा, ओके। अब ये किसका डायग्राम हम बना रहे हैं? आधे से अधिक बच्चों को समझ ही नहीं आ रहा होगा, आर पार पीछे सपाट कुछ याद नहीं हमें। बेटा ये एक ओव्यूल का डायग्राम है, ठीक है। ये किसका डायग्राम है? ओव्यूल का डायग्राम है। पर कैसा ओव्यूल है बेटा? फर्टिलाइज्ड ओव्यूल है। और ये फर्टिलाइज्ड ओव्यूल को हमें किस में कन्वर्ट करना है? सीड में कन्वर्ट करना है। और अगर हम चाहते हैं कि फर्टिलाइज्ड ओव्यूल सीड में कन्वर्ट हो तो हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों? हमें करना पड़ेगा एम्ब्रियोजेनेसिस। क्या करना पड़ेगा? एम्ब्रियोजेनेसिस। तो अभी तक हम लोगों ने ये कंप्लीट कर लिया है बेटा, ये तो बस मैंने तुम्हें रिवीजन बताया है। हमें एम्ब्रियोजेनेसिस करना पड़ेगा। हमारा ओव्यूल फर्टिलाइज्ड हो चुका है, हम चाहते हैं कि ये जो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल है अब ये सीड में कन्वर्ट हो जाए। तो क्या-क्या इवेंट्स होने चाहिए सीड में कन्वर्ट करने के लिए, आइए समझते हैं। चलिए सबसे पहले ई जाइगोट में चेंज होगा सारा, समझ रहा है तुम लोग मेरी बात? ये जो सारी कहानी है जाइगोट में चेंज होगा and we have to convert the zygote into what? हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा जाइगोट को embryo में, ठीक है। चलिए शुरू कर लेते हैं। ये कौन सा एंड है? ये है माइक्रोपाइलर एंड, है ना, ये पता होना चाहिए। This is the micropylar end. क्या हुआ था यहाँ पर? देखो माइक्रोपाइलर एंड किसी भी ओव्यूल में बड़ा ही जरूरी है। माइक्रोपाइलर एंड से ही पोलन ट्यूब की एंट्री होती है। और आपको पता होना चाहिए कि सीड जो होते हैं, जैसे चना हो गया, मटर हो गया, इनके दानों को हम कई महीनों तक रखे रहते हैं। मम्मियां रखती कि नहीं रखती? क्योंकि इनके दाने वाइबल रहते हैं, सीड में डॉर्मेंसी का प्रॉपर्टी होता है, सीड को बहुत दिनों तक आप उसको रख सकते हो। तो माइक्रोपाइलर एंड, अगर आप चने के दाने को बिल्कुल ध्यान से देखोगे तो चने के दाने में छोटा सा छेद होता है जहां पर उसकी टिप रहती है, और इस टिप को हम कहते हैं माइक्रोपाइलर एंड, जहां से हवा वगैरह का आदान प्रदान होता है आपके सीड में, तो इसलिए सीड जिंदा रहता है। समझ में आई बात? चलिए अब हम लोग देखते हैं कि हमें ये कौन सा एंड है, ये भी बता देती हूँ। ये चालाजल एंड है।
ये चालाजल एंड है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये है चालाजल एंड। ओके, नाउ अब हम लोग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट शुरू कर रहे हैं, आइए कहानी शुरू करते हैं। तो जाइगोट में सबसे पहले बेटा हमको क्या करना है, जाइगोट में हम करेगा माइटोसिस, ठीक है, जाइगोट में हम क्या करेगा, माइटोसिस, ठीक है, और माइटोसिस से हम क्या बनाएंगे, हम बनाएंगे सेल्स। क्या बनाएंगे, सेल्स बनाएंगे। डन हो गई इतनी बात। तो चलो इसको हम थोड़ा और मैग्नीफाई करके देख लेते हैं कैसे हमें कहानी करनी है। चलो आ जाओ, देखो मेरी बात क्या बोल रही हूं मैं। So this is our embryo sac, colour कर देती हूं मैं। embryo सैक में ये जो कलर है ये मैंने किसके लिए डिनोट किया था, ये मैम आप बता रही थी कि ये हमारा एंडोस्पर्म है, ठीक है, ये हमारा एंडोस्पर्म है। थोड़ा और अच्छे से बनाती हूँ, ये हमारा एंडोस्पर्म है, ठीक है, this is the endosperm. Done, ये समझ गए हम लोग। और यहाँ पर जो सेल प्रेजेंट है इसे हम कहते हैं जाइगोट, ठीक है, दिस इज द जाइगोट। अब हमें क्या करना है, ये टू लिखा हुआ है, ठीक है, दिस इज द जाइगोट। और अब इस जाइगोट को बेटा हम बाहर निकालें या पहले इसमें हम कर लेते हैं माइटोसिस। जाइगोट में आप माइटोसिस करो, माइटोसिस, ठीक है, क्या कर लिया हमने, माइटोसिस कर लिया। माइटोसिस कर लिया मेरे बच्चों, तो यहाँ पर हमें दो, ओ, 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 माइटोसिस कर लिया तो हमें यहाँ पर दो सेल स्ट्रक्चर मिला। ध्यान से देखो, माइटोसिस कर लिया तो हमें यहाँ पर दो सेल स्ट्रक्चर मिला। डन, हमें दो सेल स्ट्रक्चर मिलेगा बच्चों, देखो बना रही हूं मैं। माइटोसिस किया तो हमें यहाँ पर दो सेल संरचना मिली, मिली कि नहीं मिली? ऊपर वाली नीचे वाली सेल को हम कहते हैं ये, क्या मैम आपने तो बताया नहीं ये क्या होता है, अभी बता रही हूं ना। देखो हमने जाइगोट को डिवाइड किया, जाइगोट कैसा था बच्चों, जाइगोट था सिंगल सेल, ठीक है, जाइगोट था सिंगल सेल, हमने इसको डिवाइड किया और दो सेल में कन्वर्ट किया। नीचे वाली सेल को मेरे बच्चों कहते हैं हम एम्ब्रियोनल सेल, ब्लैक कलर से लिख रही हूं मैं, ठीक है। नीचे वाले सेल को मेरे बच्चों हम कहते हैं एम्ब्रियोनल सेल। अब नाम से ही बेटा काम समझ में आ रहा है ना, नाम से ही आपको काम समझ में आ रहा है कि जो सेल embryo बनाने में फॉर्म होगी। अब मैडम ये embryo क्या बता रही बेटा, बारहवीं पहुंच गए embryo नहीं पता है तो फिर क्या करना पड़ेगा, अपने को कुछ नहीं करना पड़ेगा, अपने को सीधे जाके रजाई तान के सो जाना पड़ेगा। ओके, ये आपको पता होना चाहिए कि जाइगोट के बाद embryo बनता है। सो नीचे वाली सेल को हम कहते हैं एम्ब्रियोनल सेल, जो कि embryo बनाती है जाइगोट से मेरे बच्चों। और ऊपर वाली सेल को क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं सस्पेंसर सेल, ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं, सस्पेंसर सेल, ठीक है। ये हो गया आपका suspensor cell. Done, getting my point what I'm trying to say? This is the suspensor cell which is continuously enlarging cell. Okay, this is an enlarged cell which is called as suspensor cell, and the below one cell is called as embryonal cell, which is helpful in the formation of embryo. Now let me tell you what will happen again. Continuously इसमें सेल डिवीजन चलता रहेगा मेरे बच्चों, और हम लोगों को एक एक स्ट्रक्चर मिलेगा। सबसे पहले जब डिवीजन स्टार्ट होगा तो सस्पेंसर सेल में कंटिन्यू, अब हम आगे इसके यहाँ बना रहे हैं, ठीक है, सस्पेंसर सेल में मेरे बच्चों कंटिन्यूअसली होगा माइटोसिस। माइटोसिस कैसा डिवीजन है? माइटोसिस मैम एक इक्वेशनल डिवीजन होता है जिसमें एक टू एन सेल जो होती है वो बराबर बराबर दो टू एन सेल में कन्वर्ट होती है। पढ़ा है तुम लोगों ने? नहीं पढ़ा तो क्लास इलेवेंथ में माइटोसिस का लेक्चर मैंने पढ़ा रखा है, आप जाके देखो उसको। नहीं देखने का मन है तो भी देखो, कोई कोई, कोई, कोई क्योंकि कोई ऑप्शन नहीं आपके पास, बारहवीं कक्षा में सेल डिवीजन आपको बनना चाहिए, ठीक है। नाउ सस्पेंसर सेल में जब होता है माइटोसिस, ठीक है, तो हमें एक स्ट्रक्चर कंटिन्यूअसली माइटोसिस होता रहता है, कंटिन्यूअसली इस प्रकार के माइटोसिस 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 माइटोसिस, इस प्रकार से एक संरचना मिलती है जो कि छह से दस सेल की बनेगी। ओके, इसको एम्ब्रियोनल सेल को यहीं लगे रहने दो, ठीक है। इस तरीके की एक संरचना मिलेगी एंड द सस्पेंसर सेल जो कि कंटिन्यूअसली डिवाइड हो रही है, they will make the suspensor, ठीक है। सस्पेंसर सेल जो होती है वो कंटिन्यूअसली माइटोसिस से डिवाइड होती रहती है और वो एक ऐसा पाइप जैसे सेल ही सेल का, कितनी सेल है यहाँ पे, छह से दस मेरे लल्ला, छह से दस, ठीक है, six to ten cell suspensor cell continuously divide हो रही है, माइटोसिस हुआ जा रहा हुआ जा रहा है और छह से दस सेल की हमें ऐसे लंबी लंबी एक संरचना मिलेगी जिसे हम कहते हैं क्या, सस्पेंसर, ठीक है, इसे हम कहते हैं सस्पेंसर, ठीक है। डन हो गया इतना बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं। अब अगर आपको याद होगा, ध्यान से समझना, ये जो बेटा ऊपर वाली सेल है ना, थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ, ये जो ऊपर वाली सेल है, ठीक है, ये दो मिटा देती हूँ मैं, जो सबसे ऊपर वाली सेल है मेरे लल्ला, ये देखो ये वाली सेल, ये थोड़ी सी बड़ी हो जाती है, ठीक है, हालांकि आपका लिखा नहीं पर मैं बता देती हूँ, ये थोड़ी सी ऐसे बड़ी हो जाती है और इस सेल का नाम होता है हॉस्टोरिया, ठीक है, हॉस्टोरिया, ठीक, समझो बात को, ठीक, ये हॉस्टोरिया है। ये सस्पेंसर का काम पता ही क्या होता है, देखो बेटा, ये है आपका एंडोस्पर्म, ठीक है, ये क्या है बेटा आपका एंडोस्पर्म। आपको पता है एंडोस्पर्म का वर्क क्या होता है? Did you know what is the exact work of endosperm? Madam हमको पता है एंडोस्पर्म जो होता है, ये जो embryo लटक रहा है ना, इसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, ठीक है। अब अगर embryo को न्यूट्रिशन चाहिए है तो embryo को नीचे आना पड़ेगा जहां पर भोजन स्टोर है। देखो ध्यान से, अगर मैं स्ट्रक्चर की बात करूं, ठीक है, अगर मैं स्ट्रक्चर की बात करूं तो न्यूसेलस है, पर अगर आपके पास न्यूसेलस नहीं भी होता तो भी कोई टेंशन नहीं थी। आपके पास क्या है, एंडोस्पर्म, डेवलपिंग embryo को न्यूट्रिशन देने का काम कौन करता है, एंडोस्पर्म करता है। देखो न्यूसेलस, एंडोस्पर्म, इनका काम और कॉटिलिडन, इन सब का काम एक ही होता है, to provide the nutrition. But once the endosperm is developed the nucellus will gone. समझ आई बात मेरी, क्या बोल रही मैं? मैं ये बोल रही हूं कि once the endosperm will arrive the nucellus will gone, nucellus चला जाता है। अगर न्यूसेलस है तो इसे हम पेरिस्पर्मिक सीड कहते हैं, नॉर्मली न्यूसेलस नहीं रहता है, ठीक है। तो अब इस पूरी प्रक्रिया को, ये जो हॉस्टोरिया बन रहा है, ये जो सेल वेल बन रही है, इनको न्यूट्रिशन कौन प्रोवाइड करेगा? इनको एंडोस्पर्म प्रोवाइड करेगा। But once the embryo get पूरा डेवलप्ड, ठीक है, जब embryo पूरा डेवलप कर लेता है तो सारा न्यूट्रिशन किसके पास आ जाता है? कॉटिलिडन्स के पास। अब ई का होता है मैडम कॉटिलिडन, उसको मैं अभी आपको बता रही हूँ। कॉटिलिडन क्या है वो अभी हम पढ़ेंगे।
बट याद रखिएगा कि न्यूसेलस होगा तो एंडोस्पर्म, न्यूसेलस बहुत बड़ा होता तब एंडोस्पर्म नहीं होता, फिर न्यूट्रिशन एंडोस्पर्म के पास आता है, न्यूसेलस हो भी सकता है, नहीं हो सकता, जनरली न्यूसेलस नहीं होता। उसके बाद जब सीड डेवलप होता है तो एंडोस्पर्म का या जितना भी न्यूट्रिशन है वो सब कॉटिलिडन के पास आता है, उस समय भी एंडोस्पर्म हो भी सकता है, नहीं हो सकता है, ठीक है। तो याद रखना कि कॉटिलिडन और एंडोस्पर्म ये दो ऐसे स्ट्रक्चर हैं आपके बीज में जो कि न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं। तो अगर किसी बीज में एंडोस्पर्म के पास सारा न्यूट्रिशन स्टोर होगा तो कॉटिलिडन्स के पास ज्यादा नहीं होगा, और अगर किसी सीड में कॉटिलिडन्स के पास सारा, सारा न्यूट्रिशन स्टोर होगा तो आपके एंडोस्पर्म में नहीं होगा। आपको एक एग्जाम्पल बताती हूँ, जैसे राइस है, आपको पता है कि राइस का आप एंडोस्पर्म खाते हैं, उसका कॉटिलिडन बड़ा ही छोटा होता है। तो क्या सीखा आपने कि जो कॉटिलिडन है उसमें न्यूट्रिशन स्टोर नहीं है, न्यूट्रिशन किस पे स्टोर हो गया, इस एंडोस्पर्म में। पर अगर आप मैं ग्राउंड नट की बात करूं, अगर मैं आ, किसकी बात करूं, अगर मैं बात करूं चने की, पी की बात करूं, तो पी को जब आप बीज से काटते हैं तो दो इक्वल भाग निकलते हैं। तो ये जो आपको मोटे मोटे तगड़े तगड़े हिस्से दिख रहे हैं, this is this is called as cotyledon. तो तब वहां पे एंडोस्पर्म नहीं दिखता। तो जहां एंडोस्पर्म होगा वहां कॉटिलिडन मोटा नहीं होगा, वहां कॉटिलिडन मोटा होगा, जहां कॉटिलिडन पतला होगा वहां एंडोस्पर्म मोटा होगा। ये दोनों ऑपोजिट चीजें हैं, पर क्योंकि दोनों का काम एक ही है, जिसे हम कहते हैं nutrition, provide the nutrition to the embryo. Now this is the endosperm. Continuously endosperm जो है वो न्यूट्रिशन किसको देता जा रहा है, सस्पेंसर सेल को देता जा रहा है, या सारे कार्यक्रम को देता जा रहा है। पर बेटा इस embryo को बहुत ज्यादा न्यूट्रिशन की जरूरत है जो एंडोस्पर्म प्रोवाइड करेगा। अब ये हॉस्टोरिया का मतलब क्या होता है तुमको समझ में आया, what is exactly means haustoria. इसकी सस्पेंसर की पहली सेल को हम हॉस्टोरिया क्यों कहते हैं? पहली सेल को हॉस्टोरिया कहने का कारण यह है कि हॉस्टोरिया का मतलब होता है किसी चीज से चिपक जाना, समझी गई ली? किसी चीज से चिपक जाओ या वहां घुस जाओ और वहां से न्यूट्रिशन लेते रहो। तो ये जो हॉस्टोरिया, ये जो सस्पेंसर होता है, ये embryo को इस तरीके से पकड़े रहता है और वो बोलता है कि जा बेटा तू एंडोस्पर्म के समंदर में गोते लगा और उससे न्यूट्रिशन खींच। समझ आई बात, न्यूट्रिशन खींच, सही, ठीक है। अभी इस embryo में कोई डिवीजन नहीं हुआ है, अभी ये ऐसा का ऐसा ही पड़ा है, ठीक है। अब क्या होगा बोलो, बस बेटा इस embryo में शुरू होगा सेल डिवीजन, ठीक है। अब इस embryo में क्या शुरू हो जाएगा मेरे लल्ला, इस embryo में शुरू हो जाएगा cell division. Done. Cell division शुरू हो जाएगा तो क्या होगी कहानी वो देख लीजिए आप। सेल डिवीजन जब शुरू हो जाएगा, ठीक है, जब से कहाँ बनाऊं, यहाँ तो जगह ही नहीं पर यहाँ बनाती हूँ, ठीक है। सेल डिवीजन जब शुरू हो जाएगा, ये देखो, तो embryo में डिवीजन शुरू होगा तो embryo पहले फोर सेल बनेगा, फिर पहले टू सेल बनेगा, फिर फोर सेल बनेगा, फिर एट सेल बनेगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम embryo को मानते हैं कि ये एट सेल स्ट्रक्चर बन चुका है, ठीक है। बहुत लंबा प्रोसेस होता है, पेरिक्लिनल डिवीजन, वर्टिकल डिवीजन कितने हो गए, one two three four five six seven eight, ठीक है, मान लो है एट सेल, ठीक है। ये एट सेल स्ट्रक्चर बन गया है, ठीक है। तो ये मेरे लल्ला क्या हो गया, this is the suspensor.
ये क्या है आपका सस्पेंसर और ये है embryo. पर ये कैसा दिख रहा है? राउंड लड्डू जैसा दिखाई दे रहा है। तो क्या मैं इसको ग्लोब्यूलर embryo कह सकती हूँ? हाँ मैम, जो आपका मन करे वो कह लो। इसे हम कहते हैं ग्लोब्यूलर embryo, ठीक है। तो अब आपका जो embryo है वो एट सेल्ड हो चुका है और ये एट सेल्ड स्ट्रक्चर में जब embryo पहुंच जाता है तो इसे हम ग्लोब्यूलर embryo कहते हैं। और कौन सा डिवीजन हमने फॉलो किया बच्चों? माइटोसिस। अब इस ग्लोब्यूलर embryo के अंदर कौन सा डिवीजन होगा वो आपको देखना है। अब इस ग्लोब्यूलर embryo में क्या-क्या चेंजेस आएंगे वो आपको देखना पड़ेगा। सो आओ देखते हैं। सो, सबसे पहले हम लोगों ने क्या-क्या बना लिया वो एक बार देख लेते हैं। So this is the normal embryo, ठीक है। अभी हमारा embryo इस स्टेज पे है, इनिशियल स्टेज पे, this is the stage number one, ठीक है। उसके बाद हमारा embryo कहाँ पहुंच चुका है? हाँ मैम, हमारा embryo पहुंच चुका है ग्लोब्यूलर स्टेज पे, ठीक है, ये वाली स्टेज पे पहुंच चुका है, ठीक है, ये वाली स्टेज पे हमारा embryo पहुंच चुका है, ठीक है, ऐसे राउंड राउंड लड्डू जैसा, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, आगे अगर हम बढ़ रहे हैं तो कैसा दिखाई दे रहा है वो देखिए अब आप लोग, ठीक है, ये देखिए, ठीक, ये हुआ। और आपका जो ये embryo जो कि ग्लोब्यूलर दिख रहा है, ध्यान से सुनो मेरी बात क्या बोल रही हूँ, ये जो ग्लोब्यूलर embryo है, ये जो ग्लोब्यूलर embryo है, इस ग्लोब्यूलर embryo में नंबर ऑफ सेल्स बढ़ेंगी। ग्लोब्यूलर embryo ये ऊपर का क्या हो गया, this is the suspensor, right, इसको हम क्या कहते हैं, सस्पेंसर, ठीक है। और ये क्या हो गया आपका embryo हो गया। तो ये ग्लोबुलर embryo जब नंबर ऑफ सेल्स बढ़ेंगे तो कुछ समय के बाद ये हार्ट शेप का हो जाएगा। कैसा हो जाएगा बच्चों? हार्ट शेप का। मैं हार्ट शेप पहले मुझे इसे थोड़ा सा एक हार्ट शेप का ऐसा बनाना पड़ेगा, ठीक है। ये होगा हार्ट शेप, ठीक, ये हार्ट शेप का हो जाएगा। चलो बनाते हैं हार्ट शेप कैसा हो जाएगा बच्चों। चलो ये बन गया हमारा हार्ट शेप का embryo. ये क्वेश्चन आपके NEET में पूछा जा सकता है। आपके embryo का शेप पहले नॉर्मल था, फिर ग्लोबुलर embryo हुआ, फिर हार्ट शेप embryo हुआ। एनसीईआरटी में लिखा है बेटा, तो पूछा जाएगा NEET में, ठीक है। ये हमारा एक हार्ट शेप embryo बन गया। लिख दूं इसको मैं, क्या है ये हमारा हार्ट शेप्ड embryo, ठीक है। ये हमारा बन चुका है हार्ट शेप embryo, डन हो गया। अब देखो, अब देखो कुछ समय के बाद आपका embryo किस में कन्वर्ट हो जाएगा, किस तरीके से, वो देखो, ठीक है। टिंग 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 टिंग, ठीक है। देखो बच्चों कैसे बना रही हूं मैं embryo को, तो आपको और समझ में आएगा, है ना। ये देखो, ये हो जाएगा कुछ इस तरीके का, ठीक है।
ये, ये देखो आपका embryo जो है अब इस शेप का दिखाई देने लगा है बच्चों, देखो ध्यान से, आपका embryo किस शेप का दिखाई देने लगा ये, ठीक है, ये हो गया, ये, ये हो गया हार्ट शेप का embryo. डन हो गई इतनी बात। ये देखो, ये देखो, ये बना दिया मैंने हार्ट शेप का embryo, हार्ट शेप का बन चुका है ये मैच्योर embryo. अब आपको कुछ चीजें सिखाऊंगी तो आपको मजा आएगा, ध्यान से देखते जाना, नहीं देखोगे तो समझ में नहीं आएगा, फिर रोते बैठे रहना है ना। चलो ये बन गया मेरा एक मैच्योर embryo, डन है इतनी बात। अब देखो ध्यान से, लेबल कर दूं इसको, this is the mature embryo. ये आपको स्टेप बिल्कुल रटी होनी चाहिए, बिल्कुल रटी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको ये रटा नहीं होगा तो आपको कुछ नहीं बनेगा, ठीक है। अब ध्यान से समझना, हमेशा embryo में जो ऊपर वाली सेल्स होती हैं, ये जो टिप होता है, ये वाला टिप, इस ये क्या बनाता है, रेडिकल। ये क्या बनाता है, रेडिकल, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक। और ये वाला जो टिप होता है इसको हम कहते हैं प्लीम्यूल। क्या कहते हैं, प्ल्यूम्यूल, ठीक है, प्ल्यूम्यूल। अब ये मैडम प्लीम्यूल और रेडिकल क्या होते हैं ये भी समझाई दीजिए। देखो बच्चों, जो रेडिकल होता है उससे हमेशा रूट सिस्टम बनता है, ठीक है, और प्लूम्यूल जो होता है उससे हमेशा शूट सिस्टम बनता है। समझ आई बात? तो जो रूट सिस्टम है वो कौन बनाता है मेरे लल्ला? रूट सिस्टम जो है वो हमेशा रेडिकल बनाता है, ये याद रखना, आर से याद रखना, रेडिकल रूट, ठीक है। रेडिकल से क्या बनता है, रूट सिस्टम बनता है। और प्लूम्यूल से क्या बनता है, प्लूम्यूल से पत्तियां याद रखना, पत्ती कौन बनाएगा, प्लूम्यूल। पत्तियां कहाँ होती है, शूट सिस्टम में। प्लूम्यूल क्या बनाता है हमारा, शूट सिस्टम, ठीक है, शूट सिस्टम। डन हो गई इतनी बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं। आइए, तो ये हो गया प्लूम्यूल, ये हो गया रेडिकल, ठीक है। हमेशा embryo ऊपर की ओर लटका रहता है, आपको पता होना चाहिए। मैं आपको एनसीईआरटी का एक डायग्राम दिखाती हूँ, याद रखो। आओ इधर, एनसीईआरटी का एक डायग्राम है जो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ ताकि आपके जीवन में थोड़ी सी मजा आ जाए आपको। देखो ध्यान से, ये जो आपके डीजनरेटिव एंटीपोडल दिखाई दे रहे हैं, ये आपके एनसीईआरटी का डायग्राम है बच्चों, ये पूरे एक embryo सैक का डायग्राम है। This is the diagram of the NCERT, ठीक है। ये किसका डायग्राम है, ये एनसीईआरटी का डायग्राम। अरे यार कलर रेड सेलेक्ट करती हूँ, आता ये, ओके। अब जो एंटीपोडल के डायरेक्शन, डीजनरेटिंग एंटीपोडल की साइड होती है, हमेशा वहां पर क्या बनता है, प्लूम्यूल, ठीक है। जो डीजनरेटिंग एंटीपोडल की साइड होती है वो हमेशा बनाता है प्लूम्यूल। और ऊपर की ओर अगर मैं देखूं, ऊपर की ओर जो है वो क्या बनते हैं आपके रेडिकल, वहां से क्या बनता है आपका रेडिकल बनता है। I think यहाँ पे रेडिकल, ये देखो लिखा हुआ है, ठीक है। तो हमेशा याद रखना कि embryo के ऊपर वाली सेल से रेडिकल बनता है और नीचे वाली सेल से क्या बनता है, प्लूम्यूल बनता है। तो प्लूम्यूल से क्या बनेगा, शूट बनेगा, और रेडिकल से क्या बनेगा, रूट बनेगा, ठीक है। हमको, हमने क्या कर दिया, ध्यान से देखो, ये जो डायरेक्शन है प्लूम्यूल की डायरेक्शन हमेशा कहाँ होती है, at the site of antipodal cells, ठीक है, एंटीपोडल सेल्स, ठीक है, एंटीपोडल सेल। और रेडिकल की हमेशा कहाँ होती है बच्चों, माइक्रोपाइलर एंड पे, माइक्रोपाइलर एंड पे, ठीक है, जहां से आपका pollen tube micropylar end done है। ये आपको पता होना चाहिए, हमेशा याद रखना कि एंटीपोडल साइड पे प्लूम्यूल होता है और embryo का एक्सिस, और रेडिकल कहाँ पर होता है, एट द साइट ऑफ आपके माइक्रोपाइलर एंड, ठीक है। अब मैं इस embryo को थोड़ा सा बड़ा करके दिखाती हूँ कि मैं कहना क्या चाहती हूँ, ठीक है। चलो देखो, एक embryo बना लें यहाँ पे, ये मैं एक embryo बना रही हूँ, not very good embryo but trying so, ठीक, ये embryo बन गया मेरा। अब ये जो embryo आपको मेरे लल्ला दिख रहा है, ये पता है कौन सा embryo है? This is the dicot embryo, ठीक है, this is the dicot embryo. Madam ये डाइकॉट मोनोकॉट क्या होता है अभी समझेंगे हम लोग। डाइकॉट embryo क्या होता है, मोनोकॉट embryo क्या होता है, वहां अभी आपको पूरी चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। ये है मेरा एक डाइकॉट embryo का डायग्राम, थोड़ा बड़ा बनाऊंगी तो विजिबिलिटी अच्छी रहेगी और आपको समझ में अच्छे से आएगा, ठीक है। सो ये मेरे लल्ला हो गया डाइकॉट embryo, ठीक है। ये अब समझते हैं कहानी क्या है। देखो डाइकॉट embryo में ये जो दो आपको लीफी स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं, वन ये दूसरा ये, इन्हें हम कहते हैं कॉटिलिडन, ठीक है, इन्हें हम क्या कहते हैं, कॉटिलिडन, ओके। अब क्योंकि ये डाइकॉट embryo है, ठीक है, ये क्या है, डाइकॉट embryo है, तो इसमें कितने कॉटिलिडन होना चाहिए मेरे बच्चों? डाइकॉट embryo में दो कॉटिलिडन होने चाहिए। अब ये कॉटिलिडन है क्या, ये कॉटिलिडन है क्या? अभी आपको थोड़ी देर पहले मैंने एक्सप्लेन किया था, न्यूसिलस, एंडोस्पर्म और कॉटिलिडन, ये तीनों एक ही चीज है बच्चों। जब ओव्यूल फर्टिलाइज नहीं था तो आपके पास भर भर के न्यूसिलस था, जब ओव्यूल फर्टिलाइज हो गया, फर्टिलाइजेशन के बाद पूरा कहानी, पूरा न्यूट्रिशन कौन देगा, पूरा embryo development तक का एंडोस्पर्म। अब एंडोस्पर्म नहीं, अब उस सीड को न्यूट्रिशन कौन देगा, cotyledon. So nucellus, cotyledon, endosperm, ये तीनों एक ही चीज है। जब ओव्यूल फर्टिलाइज नहीं था तो अब तो उसको हम ओव्यूल कहते हैं, तो उसको सीड थोड़ी कह सकते हैं। तो जब ओव्यूल फर्टिलाइज नहीं था तो पूरी कहानी को न्यूट्रिशन कौन दे रहा था मेरे लल्ला, वो दे रहा था आपका न्यूसेलस। पर जैसे ही ओव्यूल फर्टिलाइज्ड हो गया और उसके अंदर embryo डेवलप होने लगा तो उसे एंडोस्पर्म न्यूट्रिशन देने लगा। एंडोस्पर्म का न्यूट्रिशन धीरे धीरे खत्म हो गया। अब न्यूट्रिशन कौन देगा, embryo के अंदर डेवलप हो रहा एक part which is called as cotyledon. Cotyledon भी किसको, सीड को न्यूट्रिशन देगा, क्योंकि अगर एक बार embryo डेवलप हो गया, कॉटिलिडन बन गया है, मतलब अब वो सीड बनेगा। समझ आ रही है बात क्या बोल रही हूं मैं? There is a major difference. खैर वो बताती हूं मैं आपको, ये समझ में आया। कॉटिलिडन जो होता है इसके पास स्टोर्ड फूड होता है। क्या होता है बच्चों, स्टोर्ड फूड होता है जिससे न्यूट्रिशन मिल सके। अब मैंने यहाँ पर जो कंडीशन बनाई थी उसमें प्लूम्यूल मैंने ऐसा बनाया था, अब मैं उसको उल्टा कर दे रही हूँ क्योंकि ओव्यूल उल्टे हो सकते हैं, कोई टेंशन नहीं, क्योंकि ओवरी उल्टी हो सकती है, ठीक है।
अब यहाँ पर मैं इसको मान रही हूं कि ये है मेरा प्लूम्यूल, ठीक है, ये मेरा है प्लूम्यूल, ठीक है। पर उससे पहले आपको कुछ चीजें समझनी पड़ेंगी। जिस जगह पर कॉटिलिडन अटैच होता है, जिस जगह पर कॉटिलिडन अटैच होता है उस जगह को हम कहते हैं एपिकोटाइल, ठीक है। ऊपर यहाँ पर देखो, यहाँ पर कॉटिलिडन अटैच हो रहा है, उस जगह को हम कहते हैं, मेरे लल्ला थोड़ा और छोटा बनाना पड़ेगा ये, ये ठीक है अब, है ना। जिस जगह पर कॉटिलिडन अटैच हो रहा है उसे हम, उस एरिया को क्या कहते हैं वो अब समझते हैं। पहले ये देखो, ये पूरा जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है, मैं किसी और कलर से हाईलाइट करके बनाती हूँ। ओके, ये जो पू-, ओहो, tin, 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 tin. ये जो पूरा एरिया आपको दिखाई दे रहा है, ये, ये एरिया कहलाता है बच्चों एम्ब्रियोनल एक्सिस, ठीक है, जहां से embryo जुड़ा रहेगा, पूरी कहानी जुड़ी रहेगी, ठीक है। This is the embryonal axis, लिख दूं मैं, ये है आपका एम्ब्रियोनल एक्सिस। हम लोग एक टिपिकल embryo का डायग्राम पढ़ रहे हैं, आई बात समझ में, ठीक है। हमने embryo development पढ़ लिया है और अब हम एक टिपिकल embryo का डेवलपमेंट पढ़ रहे हैं। This is the embryonal axis, ये क्या है मेरे बच्चों, एम्ब्रियोनल एक्सिस है, डन। अब एम्ब्रियोनल एक्सिस के वो पार्ट जहां से आपका कॉटिलिडन जुड़ा रहता है उसको मैं कहती हूं बच्चों एपिकोटाइल। समझ में आई बात? एम्ब्रियोनल एक्सिस का वो हिस्सा जहां से कॉटिलिडन जुड़ा हुआ है, देखो यहां से जुड़ा हुआ है ना, अगर ये मेरा एम्ब्रियोनल ये है, देखो ये कॉटिलिडन कहां से जुड़ा हुआ है, देखो ध्यान से क्या बोल रही हूं मैं, ये कॉटिलिडन इस जगह से जुड़ा हुआ कि नहीं जुड़ा हुआ, इस जगह को मैं कहती हूँ एपिकोटाइल ऊपर की ओर, और नीचे की ओर जहां से आपका embryo, आपका कॉटिलिडन जुड़ा है उसे मैं कहती हूँ हाइपोकोटाइल। हाइपोकोटाइल, डन है। एनसीईआरटी में ये नहीं दिया, कौन सा डायग्राम दिया वो मैं अभी आपको बनाऊंगी, ठीक है। अब ध्यान सुनना, एपिकोटाइल की डायरेक्शन में ध्यान से देखो, एपिकोटाइल के ऊपर वाले हिस्से को मैं कहती हूँ प्लूम्यूल। एपिकोटाइल का जो ऊपर डंडी दिखाई दे रही ना, इसे मैं कहती हूँ प्लूम्यूल, प्लूम्यूल, ठीक है। और एपिकोटाइल के नीचे वाले हिस्से को मैं कहती हूँ रेडिकल। एपिकोटाइल के नीचे, थोड़ा और इसके ऊपर बनाना पड़ेगा, ठीक है। एपिकोटाइल के नीचे वाले हिस्से को मैं कहती हूँ रेडिकल। ये जो मैं आपको लेबलिंग बता रही हूँ, एपिकोटाइल के ऊपर वाले हिस्से को प्लूम्यूल कहा, नीचे वाला एम्ब्रियोनल एक्सिस का हिस्सा हाइपोकोटाइल कहता है, हाइपोकोटाइल के नीचे वाले हिस्से को मैं रेडिकल कहती हूँ। ये जो मैंने आपको embryo का डायग्राम बनाया बताया, ये सारे embryo में यही लेबलिंग होगी, बस स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा। समझ में आई बात? सो एपिकोटाइल में ये कहता है, एपिकोटाइल जो होता है आ, वो एक ऐसा हिस्सा है जहां से embryo का ऊपर वाला, जो आपका कॉटिलिडन है उसका ऊपर वाला हिस्सा जुड़ता है। हाइपोकोटाइल एम्ब्रियोनल एक्सिस का वो एरिया है जहां से कॉटिलिडन आपके नीचे से जुड़ते हैं। तो कॉटिलिडन आपके एम्ब्रियोनल एक्सिस में जहां पर जुड़ रहे हैं ऊपर से, उसे कहते हैं एपिकोटाइल। आपका जो आपका कॉटिलिडन है एम्ब्रियोनल एक्सिस के नीचे से जहां से जुड़ रहा है उसको कहते हैं हाइपोकोटाइल। एपिकोटाइल के ऊपर वाले हिस्से को प्लूम्यूल कहते हैं और नीचे वाले हिस्से को रेडिकल कहते हैं। सो ये एक टिपिकल embryo का डायग्राम हुआ। पर आपको अगर मैं पूछूं अब हमको क्या बनाना है, सो ये हुआ embryo का डायग्राम, बस आपको इसमें इतना ही पढ़ना है, ठीक है।
नाउ कॉटिलिडन दो है इसमें, एक और दो दिखाई दे रहा है आपको। अब मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ मोनोकॉट और डाइकॉट का embryo, ठीक है। क्या पढ़ाने वाली हूँ मेरे बच्चों? मोनोकॉट, मोनोट लिख दिया देखो मुझे। अब मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ monocot, monocot and dicot embryo, ठीक है। डाइकॉट embryo, ठीक है, ज्यादा सुंदर नहीं लिखा पर ठीक है। मोनोकॉट और डाइकॉट embryo में embryo और सीड में अंतर होता है बच्चों, समझ में आ गई बात? देखो ध्यान से, embryo और सीड में अंतर होता है। ये देखो, ये है मेरा embryo सैक, ब्लू ही ब्लू से बना रही हूँ यार, ये है मेरा embryo सैक, डन। इस embryo सैक के अंदर एक embryo पड़ा हुआ है, ठीक है, ये embryo सैक के अंदर मेरा ये embryo पड़ा हुआ है। इसके बाहर क्या हो सकता है? न्यूसेलस हो सकता है क्या मैम? हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। अब मान लो न्यूसेलस नहीं है, ठीक है, सपोज that कि न्यूसेलस नहीं है, सपोज that कि न्यूसेलस नहीं है, ठीक है, तो इसके बाहर क्या होगा बच्चों? इसके बाहर होगा आपका सीड कोट, ठीक है, ये डन हो गया इतना बात। ये है सीड, समझो बात को, लेबल करूं मैं, ये क्या है बच्चों? सीड कोट, ये है आपका सीड कोट, डन। और ये है आपका embryo, ये है आपका embryo, ये है आपका embryo सैक, embryo सैक। अब हो सकता है, ध्यान समझना, हो सकता है कि इसके अंदर थोड़ा सा, थोड़ा थोड़ा सा एंडोस्पर्म पड़ा हो, हो सकता है कि इसके अंदर थोड़ा थोड़ा सा एंडोस्पर्म पड़ा हो, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो ये हो गया आपका एंडोस्पर्म, ठीक है। हो सकता है कि इस ओव्यूल के बाहर थोड़ा सा आपका that nucellus पड़ा हो, ये भी हो सकता है, होने के लिए तो कुछ भी हो सकता है पेरिस्पर्मिक सीड में, न्यूसेलस भी पड़ा हो सकता है, न्यूसेलस, ठीक है, न्यूसेलस। ये पूरा जो संरचना आपने बनाई है ये है सीड, ये है बेटा सीड, ये होता है सीड। पर अगर मैं बोलूं व्हाट इज द embryo, बेटा ये है सिर्फ embryo, ठीक है, ये है आपका embryo, ये आपको पता होना चाहिए, this is the embryo, done है इतनी बात। ये है आपका embryo, क्लियर हो गई कंडीशन आपको, ये embryo है। अब याद रखना, मोनोकॉट और डाइकॉट सीड में जैसा अंतर होता है वैसे ही मोनोकॉट और डाइकॉट embryo में भी अंतर होता है। एक्चुअली जो अंतर हम मोनोकॉट और डाइकॉट बोलते हैं ना, वो उनके embryo का ही अंतर है। सीड के अंदर मैच्योर embryo को, इसको कहते हैं सीड। जब तक embryo नहीं बनेगा जाइगोट से तब तक सीड नहीं है वो, तब तक वो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल है। मेरी बात समझे क्या बोल रही हूं मैं? मैंने बोला अगर आपने फर्टिलाइजेशन कर लिया है मेरे लल्ला, कोई टेंशन नहीं, कर लो, पर जब तक वो फर्टिलाइज जाइगोट embryo नहीं बनेगा तब तक हम उसे सीड नहीं कंसिडर करेगा।
जब वो embryo में कन्वर्ट हो जाएगा तभी हम उसे सीड में कंडीशन सीड मानेंगे। सीड में आपको पढ़ाऊंगी, टेंशन मत लो, पर अब हम लोग पहले embryo पढ़ेगा तभी तो सीड पढ़ेगा, पहले सीड कैसे पढ़ लेगा, ठीक है। तो पहले अब हम लोग embryo डिस्कस कर लेते हैं। embryo development पढ़ लिया, embryo का स्ट्रक्चर पढ़ लिया, अब हम लोग स्पेसिफिकली पढ़ने वाले हैं मोनोकॉट और डाइकॉट के embryo में अंतर, ठीक है। शुरू कर लें, कोई टेंशन तो नहीं है। आइए, सो, सबसे पहले मैं तुमको पढ़ाना चाहती हूँ डाइकॉट का embryo, ठीक है। डाइकॉट के embryo में कुछ नहीं है, जो आपने बनाया था वही है, ठीक है। डाइकॉट का embryo, यही डाइकॉट का embryo है, ये जो आपने बनाया है, this is the embryo of dicot, इसमें कोई आपको साइंस नहीं लगाना है, ठीक है। This is the dicot का embryo. पर अगर आप अपनी एनसीईआरटी का डायग्राम देखें तो उसमें डाइकॉट का जो embryo है वो कुछ अलग तरीके से ही बना हुआ है। आइए देखते हैं वो क्या है। चलो देखो, डाइकॉट का embryo आपके एनसीईआरटी में कुछ इस तरीके का दिया हुआ है, ठीक है। आपके एनसीईआरटी के जो है अलग ही चलती है तो वो अलग टाइप का दिया हुआ है। चलो देखते हैं क्या है, क्या है ये भी क्या कहना चाहते हैं अपने जीवन में। डाइकॉट के embryo में, ओके, आपके एनसीईआरटी में कुछ ऐसा डायग्राम दिया है, हम उसको उसके बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। एनसीईआरटी को छोड़ नहीं सकते ना, मम्मी है अपनी। ओके मैम ये क्या बना रही हूँ, मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा। अरे आएगा बेटा, टेंशन नहीं लो, है ना। ओके चलो देखते हैं ये क्या बनाया है मैंने। अब आपको कहाँ से समझ में आएगा, यहां से समझ में आएगा। देखो आपके एनसीईआरटी में तुमको लगता है कि मैं कहीं और से कुछ पढ़ा रही हूँ, ये देखो बना है कि नहीं बना है, बोलो। टेंशन है क्या कोई? नहीं मैम कोई टेंशन नहीं, अब तो जो बोल रही वही सही है। ये वाला डायग्राम मैं बना रही हूँ, चलो देखो ध्यान से। देखो हमें क्या बोला कि अगर मैं किसी भी embryo की बात करूंगी तो उसमें एम्ब्रियोनल एक्सिस होगा। समझ में आई बात? मैं किसी भी डायग्राम की बात करूं उसमें एम्ब्रियोनल एक्सिस होना ही चाहिए। तो बेटा ये जो दिख रहा है तुम्हें ये है एम्ब्रियोनल एक्सिस। डन हो गई बात मेरी। ये है आपका embryonal axis. I hope it is clear and and it is clearly visible. This is the embryonal axis. Madam ये तो हमें हाइड्रा जैसा लग रहा है, अभी सब क्लियर हो जाएगा। सो, देखो ध्यान से बच्चों मेरे, this is the embryonal axis, ये है आपका एम्ब्रियोनल एक्सिस। डन है बच्चों। थोड़ा चश्मा लगा लेती हूँ क्योंकि नहीं तो तुम्हारे चक्कर में मेरी आंख वाँख फूट जाएगी, फिर बताओ मुझे कौन खिलाएगा पिलाएगा, ठीक है। So this is the embryonal axis, done. आपकी एनसीईआरटी बोलती है, ध्यान सुनना, एक लाइन बोलती है आपकी एनसीईआरटी, आपको एज इट इज वो सुननी है। देखो जहां से आपका कॉटिलिडन निकल रहा है, ठीक है, जहां से आपका कॉटिलिडन निकल रहा है उसके जस्ट अबव, ठीक है, यहां पे देखो ये जो रेड वाला है this is called as plumule. Plumule के लिए आपकी आपकी जो एनसीईआरटी वो बोलती है प्लीम्यूल, नहीं रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, रुक जाओ, ठीक है, ध्यान से देखो, ओके यहां पर, ओके चलो हाँ, सो, मैंने आपको बोला कि जहां से भी आपका प्लिम्यूल, प्लिम्यूल के बारे में बोलती है जस्ट अबव द कॉटिलिडन, जहां ये आपका कॉटिलिडन अराइज हो रहा है यहां से, just above the cotyledon is plumule, plumule, ठीक है, just above the cotyledon is plumule है ऊपर, यहां से कॉटिलिडन निकल रहा है, प्लिम्यूल ऊपर है, और जहां पर कॉटिलिडन अटैच हो रहे हैं, एक्चुअली कॉटिलिडन यहां पर अटैच है बेटा, इसको अपन को ऐसे अटैच करना पड़ेगा, ये कॉटिलिडन ये अटैच है, जिस जगह पर कॉटिलिडन अटैच होते हैं उसे हम कहते हैं एपिकोटाइल, ठीक है। कौन से कॉटिलिडन, ऊपर वाला जो हिस्सा कॉटिलिडन का अटैच हो रहा है, it is the epicotyl. Done हुआ है, इतनी बात आपको समझ में आई? चलो, तो ये हुआ एपिकोटाइल। एपिकोटाइल के जस्ट ऊपर का हिस्सा कौन सा होता है बच्चों? प्लिम्यूल। ये देखो, याद करो, यहाँ पर पढ़ाया था ना मैंने आपको, बल, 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 ये एपिकोटाइल के जस्ट ऊपर का हिस्सा प्लिम्यूल और हाइपोकोटाइल के जस्ट नीचे का हिस्सा हमारे पास क्या होता है? हाइपो, देखो हाइपोकोटाइल बता देती हूँ मैं आपको क्या है। This area is called as hypocotyl, ठीक है, ये एरिया हो गया आपके पास हाइपोकोटाइल, ठीक है। ये आपके एनसीईआरटी का ही डायग्राम है, हाई थोड़ा और दूर लिखना पड़ेगा, है ना। So this is the hypocotyl, ठीक है। हाइपोकोटाइल के नीचे का हिस्सा क्या होता है बच्चों? हाइपोकोटाइल के नीचे का हिस्सा होता है मैम रेडिकल। सो ये वाला हिस्सा क्या हो गया हमारा? रेडिकल। रेडिकल क्या बनाता है बच्चों? रूट सिस्टम बनाता है। अब याद रखना, रेडिकल से रूट निकलेगी तो इसके ऊपर एक कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कहते हैं रूट कैप, ठीक है, रूट कैप, ठीक है। देखो क्या होगा, ध्यान से समझना ना। अब ये जो आपका एम्ब्रियोनल एक्सिस है, अच्छा ये दोनों क्या है ये भी बता दूं मैं आपको। ये है आपके कॉटिलिडन, ये आपके कॉटिलिडन है बच्चों, ये एक कॉटिलिडन, ये दूसरा कॉटिलिडन, ठीक है। अब आपको एक बात मेरी समझनी है जो मैं बोल रही हूँ। देखो रेडिकल जब नीचे जाएगा, ठीक है, जब जब रूट बढ़ेगी तो रेडिकल जमीन के नीचे जाएगा, तो इसके डैमेज होने के चांसेस होते हैं, इसलिए रूट कैप जो है यहाँ पर पाया जाता है to protect the radicle. So this is the diagram of the NCERT. Now listen to me very carefully. This is the embryonal axis, ठीक है, ये आपका हाइपोकोटाइल, हाइपोकोटाइल के नीचे रेडिकल, रेडिकल के नीचे रूट कैप। ये कॉटिलिडन, कॉटिलिडन जिस एरिया से जुड़े रहते हैं उस एरिया को हम क्या कहते हैं? इस एरिया को हमने क्या कहा? इस एरिया को हमने कहा हाइपोकोटाइल, एपिकोटाइल, सॉरी कोटाइल कोटाइल, ठीक है। तो कॉटिलिडन जहां जुड़े रहते हैं उसको कहते हैं एपिकोटाइल, ऊपर का हिस्सा प्लिम्यूल, प्लिम्यूल से निकले कॉटिलिडन। यही डायग्राम हम लोगों ने भी बना रखा है, कोई टेंशन नहीं है। नाउ ये हुआ डाइकॉट embryo का डायग्राम। अब हमें सीखना है मोनोकॉट embryo का डायग्राम, ठीक है, ध्यान से सुनना है ना, गड़बड़ नहीं करके आना एग्जाम में। मोनोकॉट embryo, अब मोनोकॉट embryo की कहानी ये है कि मोनोकॉट embryo में एक ही एक्सिस होगा, होगा कि नहीं होगा, मतलब एक ही कॉटिलिडन होगा। मोनोकॉट जो embryo होते हैं इसमें एक ही कॉटिलिडन पाया जाता है। आइए देखते हैं इसको कैसे बनाना है हम लोगों को। चलो सबसे पहले you have to draw the embryonal axis, आपको एम्ब्रियोनल एक्सिस ड्रॉ करना पड़ेगा और फिर आप ड्रॉ करिए इसका एक कॉटिलिडन, इसका एक कॉटिलिडन ड्रॉ कर लिया आपने। This is the monocot embryo बच्चों, इसमें और कुछ आपको कहानी नहीं करनी है, ओके। यहाँ पर आप इसको हाईलाइट कर दीजिए, this is the cotyledon, ये कॉटिलिडन हो गया आपका। अभी आपको बहुत सारी चीजें और बताती हूँ। चलो थोड़ा सा ये कॉटिलिडन को हम लोगों को कैसे बनाना पड़ेगा, लिसन टू मी। मैं सोच रही हूँ कि एनसीईआरटी वाला ही आपको बता देती हूँ, पर मुझे लग रहा है कि एनसीईआरटी वाला, चलो ठीक है आओ देखते हैं। आ, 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 आ। ओके ठीक है, ये डायग्राम हम देखते हैं, इसी को कंटिन्यू करते हैं। ओह शिट, ठीक है, ये है आपका क्या, ये हुआ आपका कॉटिलिडन। चलो एक बार बना लेते हैं, लेबल कर ले। This is the embryonal axis बच्चों, हम लोग मोनोकॉट embryo का डायग्राम पढ़ रहे हैं। This is the embryonal axis, ठीक है, ये है आपका एम्ब्रियोनल एक्सिस। डन हुआ इतनी बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं। अब देखो डाइकॉट embryo के साथ तो सही था, डाइकॉट embryo तो मजे से भैया इनको दो कॉटिलिडन मिले थे, ये अपने जीवन जी रहे थे, कोई टेंशन नहीं। पर बेचारा मोनोकॉट जो है ना वो रो रहा है। मोनोकॉट embryo को एक ही कॉटिलिडन मिला, हालांकि इसका रेमिनेंट एक कॉटिलिडन बचा रहता है, उसका क्या नाम है हम देखेंगे। ये है इसका embryo ex embryonal axis remnant, समझते हो। डाइकॉट embryo में दो कॉटिलिडन प्रोमिनेंट है, सारा फूड कॉटिलिडन में स्टोर है। मोनोकॉट embryo में एक ही कॉटिलिडन है, दूसरा कॉटिलिडन यहाँ पे छोटा सा हो सकता है, वो भी रेमिनेंट होगा, मतलब बचा हुआ हिस्सा होगा, उस नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो मोनोकॉट में भी डाइकॉट के कुछ हमें दिखते हैं हिस्से, उसको क्या कहते हैं हम देखते हैं, ठीक है। नाउ एम्ब्रियोनल एक्सिस के ऊपर वाला जो हिस्सा होता है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं बच्चों, थोड़ा और बड़ा बड़ा बनाऊंगी। एम्ब्रियोनल एक्सिस हो गया ये, एम्ब्रियोनल एक्सिस में जहां से embryo जुड़ा रहता है उसको हम क्या कहते हैं रे, इस एरिया को क्या कहेंगे, थोड़ा और अच्छे से बनाती हूँ। जहां पर कॉटिलिडन जुड़ा रहता है उस हिस्से को क्या कहते हैं मैम, उस हिस्से को हम कहते हैं एपिकोटाइल। एपिकोटाइल। नीचे वाले को क्या कहते हैं बच्चों मैम, इसको कहते हैं हाइपोकोटाइल। हाइपोकोटाइल, कोई टेंशन नहीं है मेरे बच्चों को पता है, ठीक है। embryo जहां पे जुड़ा रहता है उसके ऊपर वाले हिस्से को क्या कहते हैं एपिकोटाइल, नीचे वाले हिस्से को कहते हैं हाइपोकोटाइल। एपिकोटाइल के ऊपर वाले हिस्से को मेरे लल्ला क्या कहते हैं, this area is called as plumule. ये क्या है आपका प्लूम्यूल जो शूट सिस्टम बनाएगा, और नीचे वाला हिस्सा इज रेडिकल। रेडिकल, अब ध्यान से सुनना, इनके पास कुछ एक्स्ट्रा कवरिंग रहती हैं, जैसे प्लूम्यूल के ऊपर एक एक्स्ट्रा कवरिंग है, हरे कलर से बना रही हूँ, बना दूं, एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर की कवरिंग रहती है, ठीक है, लीफ लाइक। और ऐसे ही रेडिकल के ऊपर भी एक कवरिंग होती है रे, ये देखो नीचे भी एक कवरिंग होती है, ठीक है। देखो ध्यान से, एम्ब्रियोनल एक्सिस है ये पूरा लंबा लंबा, जहां पर कॉटिलिडन जुड़ा है ऊपर वाले हिस्से को एपिकोटाइल, नीचे वाले हिस्से को हाइपोकोटाइल, हाइपो एपिकोटाइल के ऊपर वाला हिस्सा प्लूम्यूल जो शूट सिस्टम बनाएगा, हाइपोकोटाइल के नीचे वाला हिस्सा रेडिकल। इन दोनों प्लूम्यूल और रेडिकल के ऊपर होती हैं कुछ कवरिंग, ठीक है, क्या होती है, कुछ कवरिंग। और इस कवरिंग को, ग्रीन वाली कवरिंग को हम कहते हैं कोलियोपटाइल, ग्रीन वाली कवरिंग को हम कहते हैं कोलियोपटाइल, और पर्पल वन कवरिंग को हम कहते हैं कोलियोराइजा, कोलियोराइजा। समझ आई बात, ठीक है। ये कैसे होते हैं कोलियोपटाइल बच्चों, लीफ लाइक होते हैं। कैसे होते हैं मेरे लल्ला, ये लीफ लाइक होते हैं। समझ आ गई बात, क्या बोला मैंने, ठीक है। तो प्लूम्यूल को कवर करने के लिए यहाँ पर एक स्ट्रक्चर है जिसे हम कहते हैं कोलियोप्टाइल, और रेडिकल को कवर करने के लिए यहाँ पर एक स्ट्रक्चर है जिसे हम कहते हैं कोलियोराइजा। इसके बहुत सारी, ध्यान से सुनना, ये इसका कॉटिलिडन है, ठीक है, ये इसका क्या है बच्चों, कॉटिलिडन है, ओके। मोनोकॉट है तो सिर्फ एक ही कॉटिलिडन होगा, पर कुछ जो ग्रासेस होती हैं, इन सम ग्रासेस, ध्यान से समझो, कुछ ग्रासेस में, इन सम ग्रासेस, ग्रासेस हम कॉटिलिडन को क्या कहते हैं, इनके कॉटिलिडन को स्क्यूटेलम भी कहा जाता है। समझ में आई बात, क्या कहा जाता है मेरे बच्चों, स्क्यूटेलम भी कहा जाता है। समझ आ गई बात, इसमें कोई टेंशन कोई परेशानी तो नहीं, डन हुई इतनी बात। सो, हमको ये समझना है कि एम्ब्रियोनल एक्सिस से जहां से कॉटिलिडन निकलता है उस एरिया को एपिकोटाइल, नीचे को हाइपोकोटाइल कहते हैं। एपिकोटाइल के जस्ट ऊपर वाला हिस्सा प्लूम्यूल कहलाता है, हाइपोकोटाइल के जस्ट नीचे वाला हिस्सा रेडिकल कहलाता है। अगर मोनोकॉट की बात कर रहे हैं तो प्लूम्यूल के ऊपर एक लीफी स्ट्रक्चर, उसको लीफ प्राइमोडिया कहते हैं, कवर रहता है, और रेडिकल के नीचे भी एक कैप लाइक स्ट्रक्चर कवर रहता है जिसको हम कहते हैं कोलियोराइजा। समझ आ गई इतनी बात। बहुत सारे ऐसे जैसे ग्रासेस हो गया, इनमें जो इनका कॉटिलिडन है इसे हम स्क्यूटेलम के नाम से जानते हैं। बस आपको इतना ही पढ़ना है और कुछ भी नहीं पढ़ना है, बस इतनी बात आपको मैं बता रही थी, ठीक है। अच्छा, मैं आपको ये बता रही थी कि कभी-कभी ऐसा होता है, किस कलर से बनाऊं, कभी-कभी ऐसा होता है, सारा बीज बीज हो जाएगा, पिंक कलर से बना रही हूँ। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक आ, जो आपका दूसरा कॉट है, जो दूसरा कॉटिलिडन है, उसका रेमिनेंट बच जाता है, एम्ब्रियोनल एक्सिस से जुड़ा हुआ उसका छोटा थोड़ा सा पार्ट बच जाता है, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं वो देख लीजिए, द रेमिनेंट, यहाँ पे लिख रही हूँ, पिंक वाले का नाम लिख रही हूँ, remnant, remnant of second cotyledon, remnant of second cotyledon is known as, is known as epiblast. ठीक है, क्या कहलाता है बच्चों ये? एपीब्लास्ट कहलाता है, ये आपको पता होना चाहिए। समझ आ गई बात? So remnant of the second cotyledon is called as epiblast. Generally बहुत सारे में नहीं रहता, पर कुछ कुछ मोनोकॉट्स में ये पाया जा सकता है। समझ आ गई है बात, डन हो गई इतनी बात। सो, बच्चों एक बार हम देख लेते हैं कि हमने क्या क्या पढ़ा, उसके बाद विल रिवाइज। ठीक है, सो, मैंने आपको बताया कि हम किस कंडीशन में थे लास्ट लेक्चर में, इस कंडीशन में थे लास्ट लेक्चर में। ठीक है, ये हो गया। ठीक, उसके बाद मैंने आपको बताया कि जब फर्टिलाइजेशन हो गया, जाइगोट बन गया, तो जाइगोट में किस तरीके से embryo का फॉर्मेशन होगा। आपको NEET के लिए सीक्वेंस एकदम रटा होना चाहिए रे, समझ में आई बात? NEET के लिए सीक्वेंस ऐसा रटा होना चाहिए जैसे ब्रेड में मक्खन, दूध में मलाई। ठीक है, मिल जाए बिल्कुल ऐसा रट डालो। ओके, उसके बाद हम लोग, मैंने आपको बताया the sequence of the development of embryo किस तरीके से होता है। फिर मैंने आपको बताया ये एक embryo का प्रॉपर डायग्राम, ये एम्ब्रियोनल एक्सिस है, एम्ब्रियोनल एक्सिस में जहां पर ये आपका कॉटिलिडन जुड़ता है, ऊपर वाले हिस्से को एपिकोटाइल, नीचे वाले हिस्से को हाइपोकोटाइल, एपिकोटाइल के ऊपर वाला हिस्सा प्लूम्यूल, नीचे वाला हिस्सा रेडिकल कहलाता है। ये embryo हमेशा पर याद रखना कि प्लूम्यूल कौन से डायरेक्शन में बनता है, प्लूम्यूल हमेशा बनता है आपके एंटीपोडल डायरेक्शन में। ठीक है, डीजनरेटेड एंटीपोडल में। ठीक है, ये सीड और embryo का डायग्राम, ये एनसीईआरटी का डाइकॉट embryo, ये आपका मोनोकॉट embryo. अब इसमें अगर आपको कोई गुचपुच लग रहा हो तो बता देती हूँ, the purple one is embryonal axis, जहां पर कॉटिलिडन, ये वाला कॉटिलिडन जुड़ रहा है, इट इज एपिकोटाइल, एपिकोटाइल के ऊपर वाला हिस्सा प्लूम्यूल, प्लूम्यूल को कवर करता है कोलियोप्टाइल। एपिकोट, ये अगर आप देखो ये वाला कॉटिलिडन जिस एरिया पे जुड़ रहा है इसको आप कहते हैं हाइपोकोटाइल, हाइपोकोटाइल के नीचे वाला हिस्सा रेडिकल, रेडिकल को कवर करता है कोलियोराइजा। डन। मोनोकॉट में सम ग्रासेस में कॉटिलिडन को कहते हैं हम स्क्यूटेलम। ठीक है, बचा हुआ remnant of the second cotyledon is called as epiblast, जो कि बहुत सारे में नहीं होता। ये हुआ embryo बच्चों। ठीक है, अब हमको, अब मैं आपको थ्योरी पढ़ा देती हूँ। ठीक है, embryo बस इतना ही था, embryo आपको यही पढ़ना है। ठीक, चलो आप देखते हैं, आ, आ, आ। चलो आओ आओ मेरे साथ, चलिए शुरू करते हैं, आइए देखते हैं। चलिए अब इसकी थ्योरी पढ़ लेते हैं ताकि हमारा कंसेप्ट क्लियर हो जाए। हालांकि कंसेप्ट अब क्लियर हो जाना चाहिए क्योंकि मैं एक एक लाइन एक एक शब्द पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, embryo development, the development of embryo from the zygote is called as embryogeny, यही कहलाती है। द जेनी, जेनी का मतलब होता है जेनेसिस करना, प्रोड्यूस करना। ठीक है, सो जाइगोट से embryo बनाने के प्रोसेस को हम एम्ब्रियोजेनी कहते हैं। एम्ब्रियोजेनी अगर मैं बात करूँ डाइकॉट प्लांट की, तो इसमें सबसे पहले क्या होता है, जाइगोट में दो अनइक्वल सेल बनती हैं, एक बड़ी बनती है, ठीक है, हम्म, तो जाइगोट में दो सेल बनती है, एक बड़ी बनती है और फिर उसके नीचे एक छोटी बनती है। बड़ी वाली को हम कहते हैं सस्पेंसर सेल, जो हमेशा माइक्रोपाइलर एंड पे रहेगी। ठीक है, माइक्रोपाइलर एंड जहां से पोलन ट्यूब एंट्री करती है। ओके, और स्मॉलर सेल जो एम्ब्रियोनल सेल होती है उसे हम टर्मिनल सेल कहते हैं और ये हमेशा एंटीपोडल डायरेक्शन में रहेगी। ओके, ये है आपका माइक्रोपाइलर एंड जहां से पोलन ट्यूब एंट्री ले रही है। तो पोलन ट्यूब की जगह पर क्या रहेगी, सस्पेंसर सेल, माइक्रोपाइलर एंड की जगह पर रहेगी सस्पेंसर सेल, और टर्मिनल सेल कहाँ रहती है आपके जिसको एम्ब्रियोनल सेल कहते हैं आपके, अ, एंटीपोडल डायरेक्शन में। नाउ एग देखो, फर्टिलाइज एग था, ये बनी आपकी, ये कौन सा एंड होगा बच्चों, ये होगा माइक्रोपाइलर एंड, और ऊपर वाला कौन सा एंड होगा, चलाजल एंड, ठीक है। उसके बाद देखो ये आपकी सस्पेंसर बन गया है, ये हार्ट शेप embryo बन गया, हार्ट शेप embryo धीरे और डिवाइड हुआ तो इसने कॉटिलिडन बना लिया। और अगर आप नीचे देखो तो हमेशा ये याद रखना कि प्लूम्यूल हमेशा कौन से डायरेक्शन में बनेगा बच्चों, एंटीपोडल डायरेक्शन में बनेगा। और जो आपका, अ, जो आप वो रहता है that radical जो होता है, ये हमेशा माइक्रोपाइलर एंड पे बनेगा, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। ओके, डन हो गई इतनी बात, आइए आगे पढ़ लेते हैं। नाउ एम्ब्रियोनल सेल्स जो होती है वो डिवाइड होती है, पहला ऐसा डिवाइड होता है, उसके बाद ऐसा डिवाइड होता है। वर्टिकल और बहुत सारे वर्टिकल और ट्रांसवर्स पेरिक्लिनल एंटीक्लिनल डिवीजन होते हैं, जिसकी वजह से आपका embryo 1 सेल, 2 सेल और 8 सेल स्ट्रक्चर में कन्वर्ट होता है, ठीक है। जैसे ही वो 8 सेल स्ट्रक्चर में कन्वर्ट होता है, it is called as globular embryo, उसके बाद हार्ट शेप embryo और उसके बाद मैच्योर embryo. तो अगर आपको याद होगा तो डीजनरेटिंग एंटीपोडल साइड पर ही क्या बना हुआ है, प्लूम्यूल बना हुआ है, और ऊपर वाली साइड में जहाँ पे सिनर्जिड्स या एक्सेल होते हैं उस साइड पे हमेशा रेडिकल बनता है, ये आपको पता होना चाहिए, चाहे आपके ओव्यूल की डायरेक्शन कुछ भी हो। This is the diagram of the typical dicot embryo का डायग्राम है ये, अगर आपको दिख रहा होगा तो जहाँ से आपका प्लूम्यूल निकलता है उस एरिया को हम क्या कहते हैं बच्चों, एपिकोटाइल, और ये है आपका हाइपोकोटाइल जहाँ से रेडिकल निकलेगा, रेडिकल के नीचे रूट कैप होगी, ठीक है। और ये दो आपके कॉटिलिडन आपको दिखाई दे रहे हैं। This is the dicot का embryo का डायग्राम। टिपिकल डाइकॉट embryo में क्या क्या होता है, एक होता है एम्ब्रियोनल एक्सिस, ठीक है, one is the embryonal axis, और दो कॉटिलिडन जो कि एम्ब्रियोनल एक्सिस से जुड़े रहते हैं। Now parts of the embryonal axis, अगर मैं एम्ब्रियोनल एक्सिस की बात कर रही हूँ तो उसमें क्या क्या होना चाहिए। सबसे पहले एम्ब्रियोनल एक्सिस में होना चाहिए एपिकोटाइल। एपिकोटाइल क्या होता है, एपिकोटाइल वो एरिया होता है जहाँ से आपका प्लूम्यूल ऊपर की ओर जाता है और आपका कॉटिलिडन आके जुड़ता है। Now listen to me very carefully, this is the epicotyl. Epicotyl वो एरिया होता है जहाँ से आपका कॉटिलिडन जुड़ा हुआ रहता है और उसी से आपका प्लूम्यूल ऊपर की ओर जाता है। The portion of embryonal axis above the level of cotyledon. क्या बोल रहा है, यही बोला था मैंने आपको, जो कॉटिलिडन के ऊपर रहता है। अगर मैं बात करूँ what is the epicotyl, epicotyl ना, हम्म, एपिकोटाइल, अगर आप ये वाला डायग्राम देखेंगे, ध्यान से देखो इधर, ओके, आपकी एनसीईआरटी बोल रही है what is the epicotyl, above the level of the cotyledon, cotyledon जहाँ जुड़ा हुआ है उसके, अ, above the level of cotyledon, और इसके जस्ट ऊपर प्लूम्यूल होता है। देखो यही लिखा हुआ है, the portion of embryonal axis above the level of cotyledon which terminate into the stem tip और द प्लूम्यूल, ठीक है। तो ये कॉटिलिडन यहाँ पे जुड़ा हुआ है, उसके जस्ट ऊपर का हिस्सा एपिकोटाइल और उसके ऊपर का हिस्सा प्लूम्यूल कहलाता है। And just below the cotyledon, just below the cotyledon जहाँ पे जुड़ा हुआ है उसे हम हाइपोकोटाइल कहते हैं, उसके नीचे रेडिकल जुड़ा हुआ होता है, यही है।
The cylindrical portion below the level of cotyledon, cylindrical portion below the level of cotyledon terminates into the root tip radicle. It is called as, it is called as hypocotyl and root cap से कवर रहता है आपका, um, that radicle. Okay, embryogeny monocotyledon, zygote में वही सेम ट्रांसवर्स डिवीजन होंगे। सस्पेंसर सेल जो है वो हमेशा कहाँ बनता है, माइक्रोपाइलर एंड पे, और हमेशा embryo कहाँ बनता है, चलाजल एंड पे। एम्ब्रियोनल सेल्स जो होती है वो ट्रांसवर्सली बार बार डिवाइड होती है और ग्लोबुलर embryo में कन्वर्ट होती है। पर इसमें कहानी ये है कि आपको हमेशा एक ही कॉटिलिडन मिलेगा। ये देखिए ग्लोबुलर embryo, ठीक है, और ये देखिए आपका हमेशा याद रखना है कि प्लूम्यूल जो है वो कहाँ बनेगा, एंटीपोडल डायरेक्शन में, रेडिकल हमेशा आपके चलाजल, अ, सिनर्जिड वाले एरिया पे, ठीक है, सिनर्जिड एरिया में। नाउ अगर मैं देखूं ध्यान से, अगर मैं ये वाला डायग्राम को आप रिलेट भी कर पाएंगे, आई थिंक ये वाला डायग्राम आप रिलेट भी कर पाएंगे। Now listen to me very carefully, ये है आपका कॉटिलिडन बच्चों, this is the cotyledon, done है कॉटिलिडन जो है, और ये है आपका पूरा एम्ब्रियो, दूसरे कलर से बनाती हूँ ना, दिस इज द पूरा एम्ब्रियोनल एक्सिस, दिस इज द पूरा एम्ब्रियोनल एक्सिस, ठीक है। एम्ब्रियोनल एक्सिस के ऊपर वाले जो आपका प्लूम्यूल होता है, प्लूम्यूल को कौन कवर करके रखा, कोलियोप्टाइल देखो, और रेडिकल को कौन कवर करके रखा है, कोलियोराइजा, ठीक है। तो रेडिकल को कवर करता है रूट कैप, रूट कैप को कवर करता है कोलियोराइजा। ये स्ट्रक्चर आपको क्लियर हो जाना चाहिए, मैं पढ़ा चुकी हूँ। आगे देखते हैं, मोनोकॉट embryo में हमेशा एक सिंगल कॉटिलिडन होता है जिसे हम स्क्यूटेलम के नाम से जानते हैं, विच इज वेरी लेस, बहुत ही पतला होता है, ठीक है, वेरी लेस। आपको पता है कि जो राइस होता है, जो वीट होता है, उसका कॉटिलिडन आप नहीं खाते, उसका एंडोस्पर्म आप खाते हैं, समझ में आई बात। जबकि पी होता है, ग्राउंडनट होता है, उसका आप क्या खाते हो, उसका आप कॉटिलिडन खाते हो, ठीक है। सो कॉटिलिडन इसे हम स्क्यूटेलम कहते हैं, वन साइड पे होता है एम्ब्रियोनल एक्सिस के, इसके लोअर एंड पे एम्ब्रियोनल एक्सिस पे रेडिकल होता है, radicle cover by root cap, root cap के ऊपर एक अनडिफरेंशिएटेड शीथ होती है जिसे हम कोलियोराइजा कहते हैं। रूट से राइजा याद रखना, ठीक है। एम्ब्रियोनल एक्सिस के अबव लेवल पे, the portion of embryonal axis above the level of scutellum, scutellum, cotyledon is scutellum, okay? Scut, uh, cotyledon के ऊपर क्या था, एपिकोटाइल के ऊपर क्या था, प्लूम्यूल। कॉटिलिडन नीचे जुड़ा था, उसके नीचे क्या था, उसके नीचे क्या था, हाइपोकोटाइल, हाइपोकोटाइल के नीचे क्या था, रेडिकल, रेडिकल के नीचे क्या था, रूट कैप, रूट कैप के नीचे क्या था, कोलियोराइजा, ठीक है। यहाँ पर भी वैसी है कि अगर embryonal axis above the level of scutellum मतलब कॉटिलिडन क्या कहलाता है, एपिकोटाइल, एपिकोटाइल के ऊपर क्या होता है, प्लूम्यूल, ठीक है। पर आपको याद होना चाहिए कि किससे कवर रहता है, लीफ प्राइमोडिया से कवर रहता है, जो कि हॉलो फोलियर स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कोलियोप्टाइल कहते हैं। सेकंड कॉटिलिडन का रेमिनेंट हम कहते हैं कुछ ग्लासेस में पाया जाता है जिसे हम कहते हैं एपिब्लास्ट, हर में नहीं होता, ठीक है। सो बच्चों आपको अभी ये समझ में आ गया, मेरी बात आपको ये समझ में आ गई कि हमें ये समझ में आया मैम कि जहां पर एंडोस्पर्म बहुत ज्यादा डेवलप रहेगा वहां पर कॉटिलिडन बहुत ज्यादा डेवलप नहीं रहेगा। वहां पर embryo को, अ, न्यूट्रिशन देने के लिए एंडोस्पर्म है, जैसे वीट हो गया, राइस हो गया। पर जहां पर आपका एंडोस्पर्म नहीं होता वहां पर कॉटिलिडन मोटे मोटे होते हैं, जैसे पी हो गया, ग्राउंडनट हो गया, उनके कॉटिलिडन आप खाते हो, ठीक है, ये समझ में आया। जबकि न्यूसेलस फर्टिलाइजेशन के पहले न्यूसेलस, फर्टिलाइजेशन के बाद एंडोस्पर्म और मैच्योर सीड में क्या आपका कॉटिलिडन, ये स्ट्रक्चर होते हैं न्यूट्रिशन देने वाले।
आपके एनसीईआरटी पढ़ लें। Embryo develop at the micropylar end, ये हमेशा आपको याद रखना है, ये भूल नहीं जाना है, ये पॉइंट आपको याद रखना है, नहीं तो काम गड़बड़ हो जाएगा। embryo हमेशा embryo सैक के माइक्रोपाइलर एंड पर ही ग्रो करता है। जाइगोट जो होता है वो कुछ डिवीजन करने के बाद न्यूट्रिशन कहाँ से ले रहा है, कंटिन्यूसली डिवीजन का एंडोस्पर्म से ले रहा है। This is an adaptation to provide assured nutrition for the developing embryo. The the seed differ greatly, seed बहुत ही अलग चीज है, एंडोस आपके embryo और सीड में अलग अलग होते हैं, ठीक है। ओके, मोनोकॉट इस initial stages of embryo development, monocot और डाइकॉट, ग्लोबुलर embryo तक सेम रहता है सब कुछ, ठीक है। The stages of embryogeny is almost same, similar. The zygote give rise to the pro-embryo. Pro-embryo मतलब अभी ग्लोबुलर नहीं बना, जो एट सेल स्ट्रक्चर था, उसके बाद ग्लोबुलर, उसके बाद हार्ट शेप embryo, उसके बाद मैच्योर embryo का फॉर्मेशन होता है। A typical dicotyledon embryo consists of embryonal axis and two cotyledon, ठीक है, embryonal axis and two cotyledon. The portion of embryonal axis above the level of cotyledon, ठीक है, क्या बोल रही हूं मैं, the portion of, ध्यान से सुनना, ये एनसीईआरटी की लाइन कई बार डिस्कस कर चुके हैं हम। The portion of embryonal axis above the level of cotyledon, क्या बोल रहा है, is called as epicotyl, ठीक है, ये यहाँ पर ये बोलना चाह रहा है। अगर आपको ये वाला डायग्राम देखोगे तो और बेहतरीन क्लियर होगा। देखो ये ये बोल रहा है कि ये है आपका कॉटिलिडन, यहाँ से शुरू हो रहा है, इसके जस्ट ऊपर वाला हिस्सा क्या कहलाता है, एपिकोटाइल कहलाता है, और इसके जस्ट नीचे वाला हिस्सा हाइपोकोटाइल कहलाता है, ठीक है। ओके, एपिकोटाइल किसमें टर्मिनेट होता है, प्लूम्यूल में और स्टेम टिप में, ठीक है। The cylindrical portion below the level of cotyledon, देखो ध्यान से, ये एम्ब्रियोनल एक्सिस है रे, ध्यान से देखो, ठीक है, यहाँ पर जहां पर कॉटिलिडन शुरू हो रहा है, ठीक है, जहां पर cotyledon suppose that, suppose that ऐसा है, तो जहां पर कॉटिलिडन शुरू हो रहा है, ये इस एरिया को एपिकोटाइल, ये प्लूम्यूल, ये हाइपोकोटाइल, ये रेडिकल, ठीक है, बस इतनी बात आपको याद रखना है। रेडिकल किससे कवर रहता है, रूट कैप से कवर रहता है, ये डाइकॉट embryo की बात है। अगर मैं मोनोकॉट के embryo की बात करूं जो कि ग्रासेस की फैमिली है, कॉटिलिडन को हम स्क्यूटेलम कहते हैं और वो हमेशा एक साइड पे रहता है, ठीक है। उसके लोअर एंड पे एम्ब्रियोनल एक्सिस होता है, एम्ब्रियोनल एक्सिस का सेम एम्ब्रियोनल एक्सिस में भाई रेडिकल और प्लूम्यूल होगा, plumule is covered by what, plumule is covered by coleoptile and radicle is covered by the coleorhiza, पढ़ा हम लोगों ने। Above the level of attachment of scutellum, जहां पे स्क्यूटेलम अटैच हो रहा है, ध्यान से सुनो, ये एम्ब्रियोनल एक्सिस है, ये स्क्यूटेलम है, अबव the level of जहां पर आपका स्क्यूटेलम अटैच हो रहा है उसको हम क्या कहते हैं, एपिकोटाइल। क्या कहते हैं, एपिकोटाइल। एपिकोटाइल के ऊपर प्लूम्यूल, प्लूम्यूल के ऊपर कोलियोप्टाइल, ठीक है। Epicotyl has a shoot apex, leaf primordia enclosed with a hollow foliar structure called as coleoptile. ये sentence as it is NEET में आ सकता है मेरे लल्ला, याद रखना, ये sentence as it is NEET में पूछा जा सकता है।
Tell me the name of the structure which is the hollow foliar structure in the monocot. So you should know it is the coleoptile. Done हो गई इतनी बात। ये तो आपको एक एक्सपेरिमेंट है जो आप घर पे करके देखना। Soak a few seed in the water like wheat, peas, chickpeas, groundnut overnight. Split the seed and observe the various part of the embryo. आप देखना उसमें क्या-क्या दिखाई देता है, ठीक है। सो, बच्चों आज हम लोगों ने एम्ब्रियोनल डेवलपमेंट के बारे में पढ़ा और टाइम्स टाइप्स ऑफ embryo पढ़े, ठीक है। आई होप कि मैंने आज आपको सीड नहीं पढ़ाया क्योंकि मैं चाहती हूँ सीड ऑफ फ्रूट में आपको एक क्लास में पढ़ाऊँ। आई होप कि जो मैंने आज आपको पढ़ाया वो आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आया। अगर आप चाहते हैं कि ऐसे शानदार जबरदस्त जिंदाबाद लेक्चर आपको मिले तो you can visit the website of Magnet Brains. आपको कुछ नहीं करना है, गूगल पे magnet brains डॉट कॉम करना है टाइप, तो ये विंडो खुलेगी, class 12th पे क्लिक करना, मेरी फोटो आएगी, वॉच नाउ पे क्लिक कर देना, नंबर 1 लेक्चर से खुल जाएगा। मेरी फोटो पे क्लिक करोगे तो ये आपको ऑप्शंस दिए जाएंगे, ऐसे फोल्डर खुल के आएगा, क्योंकि तीन तीसरा चैप्टर मैं खत्म करने वाली हूँ, उसमें लेक्चर अपडेटेड हैं, आपको जो सा लेक्चर देखना है आप वो देख सकते हो। इस तरीके से आप watch now next video next video करते जो आपके वीडियो आते जाएंगे। मेरा हमेशा यही सजेशन रहता है कि हमेशा वीडियो लगातार देखा करो। समझ में आई बात? तो आज हम लोगों ने एक बार मैं आपको जाने से पहले बता देती हूँ, एम्ब्रियोनल एक्सिस, इससे दो कॉटिलिडन अगर जुड़े हुए हैं तो डाइकॉट सीड है, डाइकॉट embryo है। एम्ब्रियोनल एक्सिस अगर उससे सिर्फ एक ही कॉटिलिडन जुड़ा है, it is a monocot embryo. Embryonal axis जहां पर जहां पे कॉटिलिडन जुड़ता है उसके जस्ट ऊपर वाला हिस्सा एपिकोटाइल, जहां पर आपका कॉटिलिडन जुड़ता है नीचे उसका जस्ट नीचे का हिस्सा हाइपोकोटाइल। एपिकोटाइल के ऊपर क्या होता है मेरे लल्ला? प्लूम्यूल। प्लूम्यूल के ऊपर कुछ नहीं होगा अगर डाइकॉट होगा, और प्लूम्यूल के ऊपर होगा कोलियोप्टाइल अगर मोनोकॉट होगा। हाइपोकोटाइल के नीचे कुछ नहीं होगा अगर डाइकॉट होगा, पर कुछ तो होगा। वैसे हमेशा रूट कैप तो होती है, रूट कैप के नीचे होता है कोलियोराइजा। सो आज हम लोगों ने पढ़ा है embryo के बारे में। मैं उम्मीद कर रही हूँ कि जो मैंने आपको पढ़ाया वो अच्छे से आपको समझ में ना आए, समझ में नहीं आया बोल रही हूँ, देखो मैं पागल हो चुकी हूँ, ठीक है। सो आई होप कि जो मैंने आज आपको पढ़ाया वो अच्छे से आपको समझ में आया। अगर कुछ ना समझ में आया please let me know, I am here for you only, ठीक है। मेरा काम सिर्फ आपको पढ़ाना है, मेहनत से पढ़ाना है। कुछ ना समझ में आया please let me know. Comment section में ये बोलना इज़ नॉट गुड थिंग कि हमें समझ में नहीं आया। तुम मुझे ये बताओ कि तुमको कौन सा पॉइंट, कौन सा शब्द, कौन सा टर्म, कौन सा एक्सप्लेनेशन समझ में नहीं आया। आप विगरसली आप कुछ भी जनरलाइज कर देते हो, समझ में नहीं आया। अरे भैया क्या नहीं समझ में आया? तुम्हें देखकर हो सकता है कि बहुत सारे लोग डीमोटिवेट होते हो कि इनको नहीं आ रहा, हमें कैसे आ रहा है। तो कुछ भी लिखने से पहले आदमी जो है बोल देता है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती, पर अगर आदमी लिख देता है तो उसकी सबसे ज़्यादा वैल्यू होती है। लिखा हुआ कभी भी मिटता नहीं है। हालांकि डिजिटल वर्ल्ड में सब कुछ मिट सकता है, पर मैं चाहती हूँ कि आप हमेशा स्पेसिफिक, स्पेसिफिक करें कि आपको क्या नहीं समझ में आया। जनरलाइज करना is not a good thing. I hope कि जो मैंने आज आपको सीख दी वो आपको समझ में आई। See in the next class with the new adventure. तब तक थैंक यू सो मच बच्चों एंड बाय बाय।